Hello everyone welcome back to my YouTube channel so आज का वीडियो उन लोगों के लिए है जिन्होंने मिलियनेयर ट्रैक को नया नया ज्वाइन किया है और नई आईडी आगे कैसे बनानी है वो आपको नहीं पता। सो, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना क्योंकि यहाँ पे laptop से कैसे आप आईडी क्रिएट कर सकते हो और mobile phone से कैसे क्रिएट कर सकते हो दोनों चीज मैं आपको बताने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लेना और अगर नए हो मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर करना।
वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी कि आप रेफरल लिंक किस तरह से जनरेट कर सकते हैं। तो आपको एम टी ओपन करने के बाद प्रोफाइल में जाके पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना है। यहाँ पे ऊपर आपको एक आईडी मिल जाएगी, इसको पूरा आप सेलेक्ट कर लेंगे, कॉपी करके कहीं पे भी पेस्ट करके रख लेंगे। मैंने आगे चैट में फर्दर सेव करके रखा हुआ है। जिस भी पर्सन के नीचे आप M T I D create करना चाहते हो उस पर्सन के रेफरल लिंक को आपको ओपन करना है। तो आपको एक ऐसा पेज क्रिएट हो जाएगा, आपको बस डिटेल्स फिल करनी है। मैं यहाँ पे रैंडमली एक मेल आईडी ऐड कर रही हूँ। मेल आईडी प्लीज़ ठीक ऐड करना सो that आगे प्रॉब्लम ना हो। मैं कुछ रैंडम डिटेल्स ऐड कर रही हूँ, आप इस तरह से डिटेल्स ऐड कर सकते हैं। पासवर्ड आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं स्टार्टिंग में, क्योंकि आपको भी पता है कि स्टार्टिंग का जो पासवर्ड रहता है वो सबसे ज़्यादा मेन रहता है, ठीक है। उसके बाद आपको कोई भी पैकेज सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको रेफरल कोड ऑलरेडी लिखा हुआ आएगा, ये मेरी रेफरल आईडी है तो ऑलरेडी लिखी हुई आई है। यहाँ पे आपको पैकेजेस के प्राइजेस थोड़े से हाई शो होंगे, बट जब आप क्लिक करके फाइनल पेमेंट की तरफ प्रोसीड करेंगे तो आपको पेमेंट का अमाउंट थोड़ा कम हो जाएगा। मैं आपको डेटा साइंस का एग्जाम्पल लेके बता रही हूँ। मैंने पैकेज सेलेक्ट किया एंड आगे प्रोसीड कर दिया, सबमिट कर दिया, तो आपके पास इस तरह का कुछ इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आपकी चॉइस रहेगी आप किस तरह से पेमेंट करना चाहते हैं, यूपीआई से करना चाहते हैं, कार्ड, नेट बैंकिंग, कहाँ कहीं से भी आप करना चाहते हैं, आप प्रोसेस आप अप्लाई कर सकते हैं।
मैंने बस गूगल पे लिखा है millionaire track. Millionaire track पे आपको जाने के बाद इनरोल नाउ लिखना है। इनरोल नाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको उसी तरह से नाम, फोन नंबर, मेल आईडी और सिटी, ये सब चीजें ऐड करनी है, पासवर्ड ऐड करना है। यहाँ पे आपको उस पर्सन का रेफरल कोड ऐड करना है जिस पर्सन के साथ आप ज्वाइन करना चाहते हैं। अदरवाइज आप रेफरल लिंक से आप ओपन करेंगे, सेम पेज आपका ओपन होगा और रेफरल कोड लिखा हुआ आएगा। सेम आपको उसी तरह से पैकेज सेलेक्ट करना है, पैकेज सेलेक्ट करने के बाद सबमिट कर देना है और उसी तरह से पेमेंट कर देनी है। सो, दोनों चीजें मैंने आपको सिखा दी हैं किस तरह से एम्प्टी आईडी क्रिएट होती है।